जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों, आर्मी जीडी का ये स्पेशल बैच खास करके आपके लिए लेकर आया हूँ और ये जो वीडियो है इसमें 15 क्वेश्चंस होंगे और सभी क्वेश्चंस अच्छे और सेलेक्टेड लेवल के हैं जो कि आपके एग्जाम्स में रिपीट होते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, क्योंकि दोस्तों आपको डेली 10 बजे इंडियन आर्मी जीडी की जनरल नॉलेज, जनरल साइंस, उसके बाद में दोस्तों मैथ और रीजनिंग की वीडियोस मिलती रहती हैं। तो दोस्तों ये चैनल आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 1 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, कारगिल युद्ध किन दो देशों में हुआ था? तो कारगिल का जो युद्ध हुआ था वो किन देशों में हुआ था? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और आपके लिए इस क्वेश्चन का आंसर भी पता होना चाहिए। तो कारगिल युद्ध हुआ था दोस्तों भारत और पाकिस्तान के बीच में, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 का सही आंसर ऑप्शन डी भारत और पाकिस्तान। क्वेश्चन नंबर 2 है, दिल्ली किस नदी के किनारे स्थित है? दिल्ली किस नदी के किनारे स्थित है? तो दिल्ली दोस्तों स्थित है यमुना नदी के किनारे, ठीक है। और यमुना नदी के किनारे दोस्तों 3 शहर स्थित हैं। नंबर 1 आपका आगरा, नंबर 2 दिल्ली और नंबर 3 मथुरा। इसकी एक ट्रिक भी बनती है दोस्तों, आदमी, ठीक है। ये इसकी ट्रिक है दोस्तों आपके लिए याद करने के लिए, आ से आगरा, दा से दिल्ली और मा से मथुरा, ठीक है। तो दिल्ली यमुना नदी के किनारे स्थित है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 2 का सही answer option D Yamuna. Question number 3 है, कारगिल दिवस कब मनाया जाता है? तो कारगिल का ये जो युद्ध हुआ था वो हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच में, और भारत ने उस युद्ध में जो है दोस्तों वो विजय पाई थी। तो जो जिस दिन भारत ने विजय पाई थी उसी दिन कारगिल दिवस मनाया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 3 का सही आंसर है ऑप्शन डी 26 जुलाई। क्वेश्चन नंबर 4 है, नेशनल डिफेंस अकादमी, जिसके लिए हम दोस्तों एनडीए बोलते हैं, ठीक है। नेशनल डिफेंस एकेडमी कहाँ स्थित है? तो नेशनल डिफेंस एकेडमी स्थित है हमारी दोस्तों खड़कवासला में, और देहरादून में स्थित है आपकी आईएमए, जिसके लिए हम बोलते हैं इंडियन मिलिट्री एकेडमी, ठीक है। तो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होइएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 4 का सही आंसर है option A Khadakwasla. National defence academy यानी कि एनडीए खड़कवासला में है और आईएमए देहरादून में है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 है, ज्ञानपीठ पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार की शुरुआत हुई थी 1965 में।
क्वेश्चन नंबर 6 है, भारत की पहली मूक चलचित्र कौन सी थी? तो सबसे पहले तो आपको बता दूं कि मूक चलचित्र का मतलब है दोस्तों, मूक माने गूंगी और चलचित्र माने फिल्म। तो भारत की पहली ऐसी कौन सी फिल्म थी जिसमें कोई भी आवाज़ नहीं थी, कोई भी मतलब बोलचाल नहीं थी? तो ये दोस्तों जो पिक्चर थी ये थी आपकी राजा हरिश्चंद्र। क्वेश्चन नंबर 6 का सही answer option A Raja Harishchandra. Question number 7 है, जावा और सुमित्रा किस देश के प्रसिद्ध द्वीप हैं? जावा और सुमित्रा किस देश के प्रसिद्ध द्वीप हैं? तो ये दोनों देश हैं दोस्त, द्वीप हैं दोस्तों, इंडोनेशिया के प्रसिद्ध द्वीप हैं। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8 है, अफ्रीकन गांधी किसे कहा जाता है? अफ्रीकन गांधी किसे कहा जाता है? तो क्वेश्चन नंबर 8 का सही आंसर होगा option B Nelson Mandela. Nelson Mandela जो कि अफ्रीका के निवासी थे, इनके लिए अफ्रीकन गांधी कहा जाता है। ठीक है, और ये भारत के महात्मा गांधी के बहुत बड़े फ्रेंड थे। क्वेश्चन नंबर 9 है, किस कवि को आदि कवि के नाम से जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर 9 का सही आंसर होगा दोस्तों आपका ऑप्शन सी वाल्मीकि। वाल्मीकि लिए आदि कवि के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 10 है, आमार सोनार बांग्ला किस देश का राष्ट्रीय गीत है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अभी आप ये पूछेंगे कि ये इंपॉर्टेंट क्यों है, तो मैं आपको बता दूं कि ये दोस्तों जो देश, ये जो राष्ट्रीय गीत है ये किसी भारतीय के द्वारा लिखा गया था। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 10 का सही आंसर है ऑप्शन ए बांग्लादेश। अमार सोनार बांग्ला जो है वो राष्ट्रीय गीत है बांग्लादेश का और इसके लिए रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ चलने से पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप इस वीडियो की PDF file को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram channel Shiva online classes से इस PDF को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 है, कन्याकुमारी का रॉक मेमोरियल किस महापुरुष से संबंधित है? तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको बता दें कि जो रॉक मेमोरियल है ये संबंधित है आपके स्वामी विवेकानंद से, और ये है कहाँ पे? कन्याकुमारी में। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसी टाइप के क्वेश्चन आपके कभी कभी आ जाते हैं और आप उनके लिए गलत करके आ जाते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 11 का option C Swami Vivekananda. Question number 12 है, भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु क्या कहलाता है? भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु क्या कहलाता है? तो क्वेश्चन नंबर 12 का सही आंसर है option A Indira point. Question number 13 है, कौन सा द्वीप मोतियों का द्वीप कहलाता है? तो क्वेश्चन नंबर 13 का सही आंसर है आपका option C Bahrain.
क्वेश्चन नंबर 14 है, मेघदूत किसकी रचना है? मेघदूत किसकी रचना है? ऑप्शंस हैं आपके प्रेमचंद्र, सुमित्रानंदन पंत, कालिदास या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो मेघदूत है वो रचना है कालिदास की, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 14 का सही answer option C Kalidas. Question number 15 का आंसर बताने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा कि आपको वीडियो को लास्ट में कमेंट करके ये ज़रूर बताना है कि आपके 15 में से कितने क्वेश्चंस ठीक थे। और दोस्तों आपको बता दें कि इस वीडियो की PDF file के लिए भी आप बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं हमारे Telegram channel Shiva online classes से। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 15 है, मानव शरीर का सबसे व्यस्त अंग कौन सा है? ये क्वेश्चन बहुत ही दोस्तों सरल है, अगर आप चाहें तो इसका आंसर आप बिल्कुल खुद भी दे सकते हैं। तो मानव शरीर का जो सबसे व्यस्त अंग है वो है दोस्तों हृदय, जिसके लिए हम हार्ट बोलते हैं, दिल बोलते हैं और हृदय भी बोलते हैं। तो मानव शरीर का सबसे व्यस्त अंग है हृदय, ठीक है, जो कि कभी नहीं रुकता है। तो ये थे दोस्तों 15 क्वेश्चन आज के वीडियो के। और ये जो वीडियो थी ये आर्मी के जीडी के लिए बिल्कुल इसमें सेलेक्टेड क्वेश्चन थे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।